जास्टीवी देख रहे हैं तुसी मैं के पीसेंग तो अड़ा स्वागत करता है पारत देवेच लोगसभा चोना हो रही है ते लोगसभा चोना दे पेले गेड़ तो पहला पाकिस्तान दे प्रामंत्री अमरान खान दा ब्यान होंता पाकिस्तान दा मुद्धा एक वार फिर पारत्य स्यास्ते वेच एमरान खान ने ब्यान देता है कि मुद्धी दे ऌन्दे न आल मुद्धी वापस उन देन आल कऊछ मस्लें हो सकते के ंसले बस्क्राव कि शी दसांगे अ desse स्वान घck Жान मोधी दाख क्यों लूग सांगे पाकिस्तान प्रदान मंत्री दे ब्यान ते कंग्रस हमलावर हो किया मोधी जी दा पहला नवाज शरीफ ना प्यार सी होने इमरान खान तो अड़ा चहिता जारा कांग्रस से ट्वीट करके केंदी पही है पाकिस्तान मोधी नवाज शरीफ से प्यार और अब इमरान खान उनका चहेता यार पर इमरान खान जी एक बात समझ लीजिए पाकिस्तान में मोधी जी की जीत के पटाके नहीं फूटने वाले क्योंकि वो 2019 का चुनाव नहीं जीतने वाले इसलिए क्योंकि पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान ये चाहते है I.S.I. ये चाहती है कि एक ऐसा प्रधान मंत्री हिंदूस्तान में बना रहे जिससे देश में आंत्री कलेह हो जिससे देश में ऐशान्ती हो जो राष्ट्रिय सुरक्षा के साथ खिलवाड करे और खुद फिल्में बनाए इमरान खान क्यों चाहते हैं नरेंदर मोधी पुर्णान मंत्री बने भारती जनता पार्टी की सरकार आए ऐसा इमरान खान क्यों चाहता है कहीं ऐसा तो नहीं है कि पुल्मामा की घटना को इम्रान खान ने इसलिए कराया कि हिंदुस्तान में नरेंद्र मोदी उसका चुनावी फायदा ले सके अपने मित्र को फायदा पहुंचाने के लिए तो कहीं पुल्मामा की घटना नहीं कराई गई यह बड़ा सवाल है देश पुछा जावेगा पारत वेच पहले गेड़ दियां चोड़ा तो पहला इम्रान खान दे बियांते कंसान क्यों ऐसे सवालते सी बैस करांगे खास पैनल सादा मजूद हागा है और तारफ करा रहे हैं महम्मद खालिद स्यासी जानकर तो तो आरते सादा मजूद हैं के प्र कृट बापते से संद्वे बना इनकर तो सादो आखता है 60 hilar आज तो अनु बना बना धरता कि महरा है क्या पक्की होकि कर नकर ऑपर पाकिस्तान दे बेचा सवादा me को थे लोगानु केंदे सी कि मैं वैसा शार्षन दाऊंगा चोना करके जिकर हो रहे हैं चोना तो अकेज पिछे नहीं हो दा मतलब ही है ना मेरी गल्थे सुन्डो में अमरान खान हो दो जिकर करते ही जिमें तुसी मेरे ज्यादा बोलने हूं दसो लोक राज दे अंदर लोक आज बहुत जुरूरी हूं दिया जो साथे लीडरे स्टेटमेंट्स दे रहने हैं बख बख पार्टियां दे उननों ए भी समझ नहीं के पाकिस्तान पुल्वामादी कटना करवाती गई आ होया इस तरह नहीं गलना केंदे हैं तुसी वेलकम कर दे अमरान खान दे प्रदान मंत्री नहीं बढ़ना देश दे जनता ने मुदीजनु परदान मंत्री बन जा रहे हैं देखो तुसी ये पिछे जीडी है पाकस्तान दे प्रामिनिस्ट्र दी एक्चल सियासत है नहीं समझो मैं देखो मैं किसे नहीं कर देगा पर मैंनों सोस है कि जिस मुलक दा प्रदान मत्री चाव विचनादा हूगा ओदे ना यह हतकंड़े कोई भी घर सकता है हतकंडा की है और पता है भी एस बंदे ने निरेच उठते पांच साल सरकार चलाई है और लोकार नों पता भी यह नों पता देच उठाना किता की अमरान खान ने यह ब्यान देखे के जए दबारा बीजेपी दी सरकार मोदी अजन दी है तर सदाव हो सकता किश्मीर दा कि में हो सकता है और कर दा है मुस्लिम अधिशन जड़ी है ना मुसलिम जड़े है उनना थे खलाफ आडmental ने जड़ा ने तका हरो तो तुषिए अस ब्यान ऩा मतलब ही गांटा किस्मीर होई इस वह ब्यां मतलुं जब और हो जाबद हीधे लिए लिए तरी सेवंटी नुके अब अब एसी डिलूट करांगे यह अजिते अलाओ करांगे लोकान पर चेस करन दी जमीन वास्ते इन अधा मकसद की है कि कश्मीर देवेचा जड़ा किश्मीरी है चाहे हो इंडिगन मुसलिम है चाहे कोशी भी यह चाहे वक्वाद दिये क प्राइम मिनिस्टर देखो जवाब जो मर्दी है रिष्टिया वारे पुछना ता बंदा है ना नुवाज श्रीफ नाल भी जो कुछ ग्यास का बिना बलायों चले गए ते होना जड़ा बयाना आया ओवी इलेक्शन था एक ओस कंट्री दे प्राइम मिनिस्टर दा जेदे जारा तरते मतलब दुश्मनी आली कल लें अजी किनने साथे नौजवान शीहिद होया और इवन पहला पार्टी जन्ता पार्टी पावर चाहिए पिछली एलेक्शन चोदों भी शातियंच सीना थे होर कही किते ही हैं बात किता इंच नहीं बात किता कर दो नहीं ना कमजोर सब्सक्राइब करें देख सकते एक ब्यान करके देखो के मुद्धी पर दामन्तिर द्वारा बन पाकिस्तान देख सब्सक्राइब कर रही है सब्सक्राइब पाकिस्तान पारत दी जड़ी एकता है कि उन्हों तोड़ना चौन्दा तुस यह कह रहे हैं इंडिया नू भी मतलव हो जिए पारत नू तोड़नी है कोश्या हो रही है तुसी इस ब्यान ता मतलब की समय जब तो पहना ए ब्यान जड़ा है ए पारत इंटरनल फेज विच एक इंटरफेरेंस है और आइ थिंक गवर्मन फिंडिया शोड इमिजएटली कंडेंब दस कोके इम्रान खान दी कोई बिजनस नी है कि उसादे एलेक्शन प्रोसस एक दिन पहले एडी स्टेटमेंट दे और कै मैं इस पार्टी नू फेवर करना तो ता इस पॉइंट वान प्रेस कांफरेंस वेच जिड़ा लिमिटे और एक्स्टूसिव सी ओ ग्लोबल पावर्स नू सीगा और ओदे वीच उना दी दो प्रॉंग्ट स्टाटीजी सीगी पहली सब तो वड़ी स्टाटीजी उना दी ए सीगी के बहुत जारा ग्लोबल प्रेशर पाकिस्तान ते आर और ओदे नार पाकिस्तान नू फिनैंशली बहुत जादा इंप्लिकेशन हो जानी क्योंके तो नू सब नू पता है के पाकिस्तान दा ट्रेड डेफिसित फिसकल डेफिसित उना दा रूपी जड़ा है वन फॉर्टी रूपीस तो डॉर्ड हो गया है ठीक है जड़ा पाकिस्तान खुद नू आइसॉलेट वहसूस कर रहे है, बिल्कुल आइसॉलेट मसूस कर रहा है और पाकिस्तान दी इमरान कन दी जड़ी इजड़ी स्ट्राटजी है, वह है के मोधी जी इलेच्शन फेस कर रहे ने, कि ते ए ना होए के एक होर उगरवाधी हमला हुए, ते मोधी जी पाकिस्तान ते बड़ा रिटैलिएश्टूलों मैं इस ब्यांते भी होंगे बहुत द्यान मातपुर्ण हागां इमरान खान ने द्याथ एगा इस ख्वाब देव चाले होर्केडे काप सजाई है कि आखान साब ने बहुत सारे सॉखल है कि यह सब देव चाले व ब्यां देता है ओ ब्यान मिरेको प्याबी एची में तंदास से ना जेकर होंदे देना में चोना मुदी दे खलाफ जांदिन ते पार्त पाकिस्तान ते हामला कर सथा इमरान कान ने कहरी है खान सट्थ देर वस्टेल पॉसिबिल्टी इप डिए अगेंस्ट मोधी इन अने क्या है खालिश साथ तेको जड़ा अज दी जड़ा इटरविव उस इंटरीविव नहां पका इका इका ऐका एक। यस नोधी पहली चीज आगे जिसमेले कर्तारपूर शाभ लंग है दिब शुध ग़ातन ओया साड़ेतों मंतरी जेए उस वहले असेंब्ली दे विच ब्य पाममा ते बाद जिड़ा उने इंटर्वी दती ओ बयान और उस ते बाद जिस विले बाला कोट ते बाद जिड़ा उस सारे बयान जिड़ा है उन्हों अगर अपा देखिए तेने चार चीज़ां पड़ी है इंपॉर्टन्न फोगली ने जोड़ना खाली सब्सक्राइब कि इंटर्नेशनल मीडिये समने लोकां दे समने दस रहा है के मैं पीस चाउना मैं शांती चाउना और हून एदे विच भी हैगा लेकिन दूसरे बसे कंट्र अडिक्शन है कि जड़ा किश्मीर दा मसला हो कहें देता प्लिटिकल मसला हैगा एदा उत्ते एक प्लिटिकल मूव योग इनिया जड़ी ज़ो भरते हूना को सब्सक्राइब, ज प्लिटाओं ओर सबाड़ा, तो रही है यह पोलराइजेशन दे स्टेटमेंट आ रही हैं, मोदी जी पुल्वामा दे नौते वोटा मंग रहे हैं, जिस तरीके देन अलकल दा ब्यान से का, दूसरे पास से जड़ा है, इमरान खान, वो कॉंस्टेंटली जड़ा है पीजदी गल कर रहे हैं, वो क्यों कर रहे हैं, वो इस करके कर रहे है कि जेड़ी एथे एक फ्रेंजी क्रियेट किती जा रही है, जेड़ा एक क्रियेट किता जा रहे है, पॉलराइजेशन क्रियेट किती जा रही है, वोदी हवा जड़ी है गया है, वो कड़ता जा रहे है, तूसी इमेजन कर रहे है, तूसी इमेजन कर रहे इंट्रेंशनल कम्मुनिटी नू दूसरे पास से उना ने जेड़ा इत्थे गुबार पर पर परया जाना सी गा उसारा जेड़ा से का पंक्चर करता है। इत्थे साढ़े इलेक्शन दे भी डिस्कोर्स पाकिस्तान है। वो गहने नहीं यह सी था बड़े क्लोज रेलेशन चाहने है। तुसी एसनों इंट्रफेरंस नहीं मन दे। इंट्रफेरंस जडी है किया है इस तुसी वे प्लिटिकल गलबात चल दिया है बड़ी flor勻 चीजने वह काओ धून अधिते हैं गुकते समय मते हो पीछे मोटिफ है और परपस जो ही आएगा हो साट्ड़े इलेक्षोन नो इन्फुलेंस करना है और इन्फुलेंस किन नगून आगए ज्यादा है अगे नू होर बयान आँगे तुसी इस ब्यान नों कांगर्स एखलाफ ते बीजेपी दी हक्च मन दें। क्यों। मैं अमर्क एखलाफ मन दा है। यह जड़ा ब्यान है। यह श्रारत है। और यह जड़ी गालत कह रहे हैं। अपने कह रहे हैं। मेरे दोस्त। के पाकिस्तान इस डाउन दिदाप्स। फैनेंशली बहुत मारी हालता हुना भी। यह जड़ाजने ना ना कुले कोई रज़गार्दा हुरसादाने ना ना कुले तेला ना कुले रुटी खान लुए। मिल्ट्री यह जड़ाई लड़ाई लगादी है। मिल्ट्री यह जड़ाई नहीं कर सकते हुए। इंटरनाशनली उना दियोते लग रहे हैं सैंक्शन्स। जिस फैनैशल सैंक्शन्स लग जड़ाई नहीं सारे। अमिरान खान एक बोगी क्रियेट कर रहा है। सब दे सामने कि मैं पीस चाहुना है। मम पारटी है। इंटरनाशनली तक उतलाभ थेखलाफ सैंक्शन्स शैंक्शन्स नहीं कर रहे है। अमिरान पड़ वह कहिंड़ा है। मिल्कुल सही हो रहे है। अधर दन बीजेपी ओना ती फिर करके डर्दे मारे फिर साइको से ना क्रेट किता हुए है मुसलिमनेस दे उल्ट इना जादा हिंदुतवा हुए है कि ओ डर्दे मारे आउन गहीं टेपलते दुजी गाल सब तो बड़ी गाल के लिए इंदे नेक्स्ट फ्यू वीक्स लिटरी वेको सोचो नेक्स्ट फ्यू वीक्स साधे यह तेही महीता कहला एक्षन नेक्स्ट क्षेशित करें आप लौ यह तो फिल्ट फ्यू इंडियाट स्टेटमें जडि इम्राम तो पहले आई है वो इन इथी आज परिष्ट मौमूद शाह नी क्रशी दी आया है कि अंडियाट सोलां और भी अप्रायल विचेख ईक्ट लांच करेंगा पाकिस्तान तुरंत बाद अगर फॉर्मुरिस्टी स्टेटमेंट आई कि अगर पाकस्तान दी ए जड़ी स्टेटमेंट हो तेर्रिस्ट नो एक सिंडल दे रही है कि तुसे इंडिया थे अटैक करो असली गल की है कि अगर एक वड़ी या बड़ा टेर्रिर स्ट्राइक हो जाना है उदे नाल बहुत जादा टेंशन एसकलेट हो सकती है और पाकिस्तान नो एक फिकर है कि जिड़े जिहादी ने और सारे जिहादी जिड़ेने वो पाकिस्तान दे कंट्रोल देने नहीं है अगर ओ कल अटैक कर देने ते मोधी जूनों एक बड़ा वड़ा हैंडल मिर जाना है एक बड़ा हामला करन ली पाकिस्तान बिलकुल गले है कि पाकिस्तान कन्वेंशनल वार नहीं लड़ सकता इंड पीस चानना और देखो सब तो वड़ा बयान इमरां खान जड़ा आया है ओ तुसी नोट करो ओ बी-बी-सी नोगा आया है परसो उन्हें किया कि देखो कश्मीर नो तुसी सॉल्व करो कि कश्मीर इस दे the root of Indo-park tensions. उननने इम्रान खान ने फिर होर गल की ती उनने कहा कि कश्मीर पिछ कुछ भी हो जाए इंडिया साधे ते ब्लेम पादें दी है। उननने कहा अगर कश्मीर कुछ भी हो ने इंडिया साधे ते ब्लेम पादें दी है। सो इम्रान आए सीगा कोशिच करने कें दी कोशिच के असी ता कश्मीर नूँ सॉल्व करनू त्यारा एक वरी कश्मीर सॉल्व हो जाए तो इंडो पार्क टेंशन जडिया ने और फोरेवर ली खतम हो जान गया। जड़ी इम्रान दी एस्टिमेट है के मोदी जी आंगे ते कश्मीर सॉल्व हो जाएगा। मैं कहना का यह उना दा एक मोटिवेटेड ब्यान है क्यों। क्योंकि अज तक मोदी जी ने जड़ी कश्मीर पॉलिसी दिखाई है। गश्वाइबंच वेच ओनान ने एक बड़ी क्लियर डेक्लारेशन केती है के पाकिस्तान है लोट टार्ल पॉडेशन किटी है के पाकिस्तान है जाएगा ते कश्मीर सॉल्व हो जयगा। यह पाकिस्तान चोट बोल रहा है और ट्रैक रिकॉर्ड जड़ा है वो नहीं शोग कर रहा है जिनना फेट अमरान खान मोदी जी वेच कश्मीर ते दिखा रहे हैं गर्यवल साब यहीं अमरान खाना आरे अरे डाटसन रुआ रहा है एहीं इमरान खाने जड़े काटगिंतियां दे वरोधी मोदी सामने केंजे सिबे वहन वी और यहीं गल कह रहा है कि तो नहीं लगदा कि मुसलम पाई चाहरे हैं हाक वेच खड़े दखाई दे रहे हैं इस सब्सक्राइब करना चाहिए है और दूजे पास से जो गल विकरम जी ने कही है और बहुत ज़्यदा मैं भी सहमत था हूं दे नाला कोई दिखाई दे रहे हैं बीजेपी नोगता कि नहीं लगता इस दसदा तेड़ा हैगा ओ अपनी पॉलिशी दे तहत बोल ले और कोई सब्सक्राइब करने कोशिश था नहीं असी मुसलम पाई चाहरे दे मामलेच आइस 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 तानी कोशिश था नहीं आशी मुसलम अब देश दे बोटना थे परोफ्सा वो सनुसमर्थन दे रहे हैं असी इम्रां घांट शनुसमर्थन नहीं चाहिए तकी व्रोध करिये आपर हां कर दो असी वेलकम भी नहीं कर दे करना किये अपर आप यह जड़े बैतों के बैयान देते जा रहे है या ओधे ते कमेंट क कर दे रहो जो अब आपा बैस ना करिये फिर नी बैस जरूर करो अब यह जरूर पर बैस ऐसे इंटलेक्टिल जड़े बोल रहे है ना इन इन आनु पूरा अदेशा है के पहला वीजड़ा अटायक होया सारा होया ड्रमा होया है बला कोड़ा शनुसमर्ड यह जो उड़ी पर बिफर दी लेक्षे टू गोवे फ्रॉम्हा सब का साथ इंट व्हाथ नानलिज्म और नाशनलवल्ड ने प्राइग पेर आपारा है जिख वर पार्टी नेंता बठा देलता अपसोट लिच वाप व मुझादी तल बठादा है पारत है पहले जोड़े और अपैसारें नो इस गल्दा पता है के जद्दा इसराइल बने है RSS ते BJP इसराइल ते इंडिया दे रिलेशन्स नों हमशा स्पोर्ट कर दी रही है और जिमें जिमें जदो जदो BJP पावर चाहिए है रिलेशन्सिप ज्यादा क्लोज होई है और परदानमंत्री निरिद्र मुदी पहले परदानमंत्री है जड़े के इसरेल गए पाकिस्दान दे अगेंस्न्सिप रही है जो भी है उसानों मिल रही है इस करके दोने कंट्रीज दी स्ट्रेटेजिक पार्टनर्शिप टेर्रिजम दे गेंस्ट या पाकिस्तान दे गेंस्ट डी है गिया उता जग जाहर है उता सब नू पता है इस चीज नू सामने रखके है के इसराइल दे विच भी इलेक्शन होया कर ली और उना ने वी ओही गल कीती है किसी वेस्ट बैंक नू अनेक्सेशन कर लांगे उस सारी चीज हो रही है के जड़ा है किश्मीर है या एंटी पाकिस्तान रेटरिक जड़ा है चल रहे है साड़े इलेक्शन दे विच पुलवामा आते या टर्रिजम ते इते भी चीज हो रहे है उस चीज में अगर आपा देखिए ता पाकिस्तान इंडिया दा प्रदानमंत्री दा जड़ा काम करन दा तरीका है गा ओ नेतन यहां तो को ज्यादा दूर नहीं है उनना बराबर किता जासा दा लेकिन उते दा बहुत जयादा तीब रहा है उते दा बहुति रूथलेसली जड़ा पावर दा इस्तेमाल जम्हिंशन जांदा इते हो नहीं है इते पारलिम्ट भी है है अपने सुप्रीम कोर्ड भी है अपोजिशन पार्टीयं भी हैं इस सारे चीजां दी पर ज़ीज इस्राइल वाला जिड़ा इम्रान खाने जो रहा है वो इम्रान खान दा ही रिजिनली बयाना जा चाइना दा ही वेच कोई पार्थ हो सकता है यह याझिक तू इस्राइल जा चाइना चाइना तू दू कि इस्ट रखतान की विच खेल कोई उस्याध अबिदन्स नहीं है पट एग अलत सही है के फॉर इस्पाइस बांपल जिड़ा आसी स्पाइस बांगी ता सी बालकोर ते इन एल इस्ट तू इस्राइली ओने इस्पा अशի करें. बट चाैना करीशे हैं बहुत हैं पाकिस्तान होई और हो है. इसलिधे moral और पिसे होनी बड़ी इंपॉर्ट परस थ्लिधे के चैना कि हुआइद्स पाकuciones पर辦法 रहे हैं कि चैना और और जिदे लन पाकिस्तान बार बार अपनी स्टेटमेंट्स इच भी कहनदा है पीस इंस्टेबिलिटी लेके आओ डायलोग शुरू करो कश्मीर नो रिजॉल करो सो ओ किसी हद तक चाइना दा इंफुएंस तोनो उते दिस रहा पाकिस्तान दी स्टेटमेंट विच बट आइधिंक एजड़ा इमरान खान दा ब्यान है इनने एक सब तो बड़ा परपस मैं तोनों दो दसे एक जड़ा मामुशाह कुरेशी दी जड़ी बड़ी से कुछ दिन पहले चार दिन पहले ही है कि बहुत इंडिया वार करन लगी है उन्हों इनने एमरान ने टोंडाउन कीता है प्लाइन भीरी इस ने प्लैना कि किसी ना किसी तरह असी ए एलेक्शन अनू पार कर लिये कि ते मोदी हामला ना कर दे कोई एसकलेशन टेंशन इन्या होजे साड़े तो संबाली नी जाएगी और उस टेंशन में पाकिस्तान नू फिनेंशली ग्लोबली बड़ा प्रेशन है क्योंकि तो उसी गल नोट करो कि आफ्टर पुल्वामा अटेक ग्लोबल कुम्यूनिटी ने कश्मीर और टेरिजम दा डीलि प्रेशन दी कोशिश कर रहा है इन अमरान खान जब्यान और तुसी अगें पाकिस्तान एक गलते वापस आ रहा है के टैक्टिकली आसी इन्नू संबाल लिया बाट जिससरा कहेंगी ने कुट्टे दी पूशने ते वापस आना ही है पाकिस्तान फिर अपने टेरिजम ते व मन्तरी अमरान कान स्टेक्मन देखे और ने बारे बीजेपी ने बात गया हो रही है और अफैदा किन फैदा भाटी ने फैदा आनल ही ते दा नुख्सान कोश्ट रहे है नुक्सानें वहांट नुक्साने अवगाँ नेच्छ लीजे पार्ति जन्ता पार्टिम दानुक्सान होगा ते नेकसिडियन पार्टियां गट जोड हेगाँ इसलावाद इस डिटर्म इसमें तुदिस्मेंटल और पाकिस्तन से पिस्टान काष्टरा पहले इस ने पाफे से प्रचान अड़ा थी बारा थाज्टर्टा रायेए लास्ट परै खो जो कै रहे ने मिकरम मिस्टान साइड वाइड इस नेभर अवगानसान इडिया और एज वाफ प्रचान इस विड़ा आपकाने निड़ाण पुल 100 million people out of poverty so जे कोई बंदा पीस देवास ने कुछ भी बोलदा है उन्हों को को के तरी नेगतिविटी कट कटके ओवी ठीक नहीं हो सकता है उते दास परसंट जैनुरनेस भी होगे पर एस जंक्षन ते एस जगा ते एस टाइम ते आके ब्यान देना कल नू एक्षन दे उटना प इंडिया दे कोई ब्रिटिकल पार्टी इमरान खान दे ब्यान दा वैलकम कर दी सिथी पे चाया जा नहीं मैं अगर पाकिस्तान ने कहना सी के कॉंगरस जितरी एक्षन तुसी सोचो के बीजेपी और अनो दे सपोर्टर्स ने किना अटाक करना सी कॉंगरस तो कहना सी ने कि कॉंगरस तरीके ना रेक्ट कें कर पा ही मेरा स्वाल है कॉंगरस ने रिया की ता है कांगरस एक एक स्टेटमेंट आई है के वोट फोर मोधी इस वोट फोर पाकिस्तान हा थी का सुर्जेवाला साथ तुट के तौनु याद होगा गुजरात असेंबली एलेक्शन तो पहल पाकिस्तान ना साथियां चोना नो पर वावत कर सकता है, साथे बोटर बहुत सूजवान ने, और ए पुलिटिकल पार्टी जिस तरह दे इर्रिस्पॉंसिवल स्टेटमेंट्स दे यह नहीं देने चाहिए, इंक्लूलिंग बीजेपी, बीजेपी कोई इर्रिस्पॉंसिवल स आधि कंषिन लिता, सुब्स काम न हो दे इर्रिस्पॉंसिवल स्टेटमेंट्स दे करेंगे, और इससे बात्स देदे कर सकते हैं, इससारा से कंषिन ने, पर आपक्षा करके देखिया, प्ले थे रचनाँ दूमिस्ट कंष्ञण दोड़िकल प्ष्ण मंत्या पर वागश् करी जन्दे सुप्रीम कोड़ दा भी जाजमेंट खुदी देंदे और इन्वेस्टीगेटर के जल्सियां भी खुदी बढ़नेंदे या मैं सब कुछ बढ़ दो ते ना इना दी समझ जाओं दिया के की बोल देंदे देश दे लिए जदो भी कोई स्टेटमेंट देनिया तर इस पॉंसिबल स्टेटमेंट से न डेनिया चाहीं दियानि और विकरम जी बोल रहा है मैंनों कुछ भी साइज दी कि था क्यों थी थीक बोल रहा है जो बोल रहा है के बुद्ट कि खाया जीक कर देशना शारे तरे जोटके खाए तो दोड़ेंगा का कि यकु थी आड़ी स जात कर देति preço मंग मंते तो दुझे पासे हैं, है अप्षेत लेति लान्तोप सततता है मैं आप पाभास लहां नोपर हो जा सार्था रहा है तो आपने जाए जैने डिए है डोले गिंट ओ आप honor शेड दरहा तो है बहुत आपर शॉत भीन हपा खी मतलब है कि यह महममाद खाली तब सम्झें नी कोशिकरांगे क्योंके यह वार है इसराइल दी अब पारदी कें जा रही है बीजेपी दी फिर गूपि जा रही है कांगर स्य गाल की जा रही है सब देव चाले कश्मीर के थिक रख़ड़ा बेड़ वापस आहें कि अब्रेक्ट वापस आया सी सवाल को पुछ रहे हैं सब्सक्राइब पार्थ पहले गड़ दिया चोना तो पहला है अमरान खान देखर किता है तुसी किया सिगा सानु कंटीनिटी देखना चाहिए लांगा जड़ा लांगे दिली प्रसस शुरू होया उस प्रसस ते विचा तुसी यह देखो न काली और ने कैबिनेट ने फैसला कीता है कैसी गुर्णानक देव जी दे नौ होते हुथे रेलवे स्टेशन भी बिना माल गया तो तुसी यह देखो वी कंसिस्टेंसी है के नहीं है तुसी एक गाना चाहरो खाली साब लांगे दे नाल जिनी जनी प्रांशली प्राउबलम देविच है चाहे हो डिफेंस दे माम ले देच कमजोर है चाहे कुछ भी कहलो लेके निक कंसिस्टेंसी है मैं इक हल कह रहे हैं दूसरी चीज़े है गया है जे एक हैना के जी उनने बियान इत्थे देवारे दाता है तुसी देखो भी ट्रॉम्प पाकिस्तान ची नहीं अगर सिरिलंका देविच इलेक्शन दा उत्थे भी इंडिया इस एफेक्ट रहे तुसी उननों इग्नोर नहीं कह सकते यह से तरीके ज़ए ब्यान है और यह से ले ब्यान बड़ा कैल्कुलेटड ब्यान है और वो कैल्कुलेटड इस करके है कि अगर नरिंडर मोदी या वीजे पी किसे तरीके दे नाल कोई टेंशन करीट कर दीये के लए जैझे के बॉर्डर दे उपर या होर जगा ओस चीज नो किसे तरीके दर डी एसकेलेट करना एक कोई तरीका हैगा के तुसी पीस ते शांति दी गल कर दे चले जो और हुन भी उना नहीं कर दे लांगे दर नर्मान जिवंजी में अगे तुरूगा ए अमरान खरमलो एहो जो सने है और ओधी वज़ा करके इम्रान खान जड़ा हैगा ओपनी गेम बहुत स्ट्रेटिजिक टांग देनाल चला रहे है खेल रहे है और ओधेनाल जड़ा है इंटरनेशनल कमुनिटी नो एक मैसेज जरूर चाहिए है विक्रम जी जी मैं आ रहा है डटसन दो आ रहा है विक्र सब्सक्राइब करतारपूर सब्सक्राइब कर लिए जड़ी एपरिल टू नो मीटिंग होनी सी पाकिस्तान बेच ऑन करतारपूर रहा है वह इना ने कैंसल कर दी और सिरफ सब तो बड़ा मोटिव एक ही सी का के मैं साधी डेलेगेशन पाकिस्तान ना जाए क्योंके साधी जो अगर साधी डेलेगेशन पाकिस्तान जान दी तो साधे साधे सब्सक्राइब कर लिए तूसी टॉक्स अंतरर नो फेर कमाइन कर लिया इनादी साधी पालिटिक्स है के टॉक्स अन टर्र कांट गो तो टोगेदर रहा है नहीं करतारपूर साभ कॉरिडर नो उ थे अधी कि they sacrifice करता पुर्षाफ कॉर्डर at the altar of BJP's domestic politics. चोना चल रही है नहीं, वोन वो डैशना नुक्सान हो रहे हैं इम्रान खान को पुटर एपनी, और एदे नालजिदा पारत भी आपारत बहीं, चोना दे रहे हैं, वो फुनदे प्रभावत निहीं हो ना, देशने देशने नागरिक बड़े सुझवान ने बोटर वो इम्रा किसे रैली वेज तुसी नहीं कहोंगे कि अमरान खा डर गया साथ है तो नहीं नहीं तुम दस नहीं पाकिस्तान विद्धार वी नहीं रहे तुम एक चीज दिखो देविश नोट करो उन्हें माइनॉर्टी जुबीन आल युक साथ तैं मैं तो अंदे खलाफे ते बहुत कु अधिका दिकल कर देया तुम एक कश्मीर कश्मीर ओने किया प्लिटिकल मसला है और और उना दा मसला है दूसरे पास से मैनॉर्टी जुक ता भी तो अनुत तुन्या जा रहे है तो एंटी एंटी इंडिया मुस्लिम नेस जड़ी है गया पर रिवेल कर रहे है कि मैं ता सब्सक्राइब कर देया पर रहे है कि मोधी आगर जित क्या तर बैटर है यानि इविलकुल टार्गेटिड थे इनने हृत जिका बाटिव तो अनु की रागदा है कि BJP ले खलाफे जाओगा तो वार बार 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 इस वाल कर रहे हैं ता जुआ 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 दे किदे इंटेलिजेंट है जिनना दे कोड़े पुखे नंगे, मर्दे पुखना रही है, लेकिन वो रवाइब करना चाहूं दे आओ दी एकॉनमी नू कर्ट ची दी पोलराइजेशन आफ दी बीजेपी दान इंडिया, ठीक है, हुन देखो, करतारपूर कोड़ रही है, ठीक ह दूद्या पासे मुसलिमनेस जड़ी है, उन्हों टार्गेट किता जा रहे है, उन्हों नुक्साया जा रहे है, अभी तोड़ा कोई थे व्यूद नहीं है, तीजाओ कहें दी आभी इन ने ड्रागे रख्या है, और पोलराइजेशन ऑन दी हिंदू तोवा अड़जना, ब इंटरनाशनल अपीजमेंट है, कि आसी सब पीश्चाओं नहीं है, माइनौरिटीज में आध्यवल करें यंदा है, बिल्कुल भीजेशन गलाव प्ले कर रहे है, जक्तार संगिडा, कमांतरी पदर ते कि इमरान खान आपनी ओ छवीय जड़ी, वो बहुत उस्ते ले जाना जाना चाहरे है, जाना चाहरे है, और जाएगी भी आज जिस तरह दिया है, और पहला भी इमरान खान ता रोल हैगा, जो अपने पाइलेट नू शड़ीया है, जहां पेचला पुल्वामा तो बाद जिड़ा सिट्वेशन बढ़ी से कि एक ताम लड़ाई लगन ते हिलात ह हो गया सिके, ओदे बिच भी इमरान खान दा रोल ही है, उन्दा वेलकम करते हैं तुसी उस रोल दा, देखो मतलब एता है, क्योंकि हों तुसी कहने इसकी जांच होनी चाहिए कि पाकिस्तान भाजपा का चुनाव जिताने के लिए किसकी तरह की मदद कर रहा है, यह नाल ज जो अमेरिकन राष्ट्रपती ट्रंप दी इन्वेस्टिकेशन सेगी आजे भी रपोर्ट आ चुकी यह पेंडिंग है, वो डिफरेंट सेगी, वो दे बिच कैदा तौर थे, रशियन जिनाल, ट्रंप दे बंदियां दियां मीटिंग सेगी, उन्हें दा कुछ सेगा, इस ड गर्षाए, निपया है, मिरा थे, बिल्ब्स ही हुख सयुख सेगी, एक मैद ब्लीज, सन्दु साहअभ करेंड़ा ही शोन्य ओ सेगो, वन्हें मीटिंग सेग्या, इट सबंदिया सेगी। अब इम्रान खान दा बयान है विछ हिट्स आट कांग्रिस और मोदी जी नुक है बट ए मोदी दे खिलाफ भी जा सकता है जो को के मोदी दी सारी पॉलिटिक्स जड़ी है वो एंटी पाकिस्तान है उन दूसी देखो आज अमरान खान दा बयान है बिल्कुल बीजेपी दे तो पाकिस्तान की बाशा बोल रहा है कॉंगरस कुस कहेगा बाला कोट पर एविजिन समंगो के तो पाकिस्तान की बाशा बहात करता है निके अमरान खान ने बयान दे गहें के बेत भी तर्बयजिक्ट बयान के मौध खाली चाहिए अधरी इनडीन आर्मी अधरी देट में घरने तूर के तूर के इम्रान कंदिस ब्याना बी जैपी नुक्सान हो सकता है मैंनौ लग दाकि नुक्सान हो सगते है तो जह वज सारा आंट जंदी है को फिसी पाकिस्तान देखा रहा है। अगर आथ उसी हाँ सोचो के इंडिया दे लेक्शन दे पाकिस्तान दे लेक्षन तो पहना साड़ा प्रदान मंत्री कह दे के मैं नवाज शरीफ मुचांदा हो जते किना गलत होएगा जलो यह बहुत इस तो खोनी चाहिए दिया थे बहुत अन्वा विक्रम जी तौड़ा महमबख खाली तौड़ा नरेवल जाठा संदुसाफ दौड़ा जिक्तार समेडा भड़ा पारदे वेच चोना हो रही हैं ते चोना जो दो श्रूख हो जानगें चोना जो खत्म हो उस तो बाद ना बेयाना दे मतलब ही समझा जाएंगे पर आई दे तरीक वे जे क्या जा रहा है कि काट गिल्टी मेफूज नी है कि तो इस सोचन दा विशा है का ये पाकिस्तान पारती सियस्टे वेच दखन दाजी करता पे है का इस से लिस सोचन जरूरत है कि अपा इमरान खांबे बेयाना नो हल के विच नहीं ले आजा जाए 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 इस लिए पार्टी अर्था पार्टी जाएंगे सरकार इस ते सोचन के ब्यान दावेगी जो तो ब्यान दावेगी फिर चाचा करने बादे बहुत अनुए